हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और अब हम लोग जा रहे हैं Souq Waqif, जो कि आप ओल्ड एरिया भी कह सकते हो कतर का। तो अब मैं आपको वहाँ जाके चीज़ें दिखाता हूँ, तो अब चलते हैं Souq Waqif. और अगर मेट्रो की बात करते हैं तो आपको येलो लाइन से जाना है, उस पर आपको Souq Waqif स्टेशन मिल जाएगा। ईजी है ये वाला। तो अब आपको वहाँ जाके मैं दिखाता हूँ, बिल्कुल ट्रेडिशनल आइटम्स मिलते हैं वहाँ कई सारे, और क्या क्या दिखेगा वो सब मैं आपको दिखाऊंगा, तो बने रहिए चैनल के ऊपर। और जगह जगह लिखा हुआ है Souq Waqif आपको कैसे जाना है, तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ के जो मेट्रो स्टेशन है उसमें सब बहुत क्लियरली लिखा हुआ रहता है और हर जगह एक या दो आदमी होते हैं गाइड करने के लिए। तो आप कभी ये मत सोचना कि आप भटक जाओगे यहाँ पर, बहुत ईजी है कतर कवर करना।
तो गाइज़ ये है Souq Waqif एरिया और अगर आप कतर आ रहे हैं तो देखिए आपको इस एरिया में ज़रूर से आना चाहिए, क्योंकि उसका एक रीज़न है। वो रीज़न ये है कि किसी भी शहर के दो पहलू होते हैं, एक होता है नया जो डेवलपमेंट्स हुए हैं और एक होता है जो पुराना वो शहर होता है। तो पुराने शहर को देखना भी उतना ही ज़रूरी है जितना उस शहर की प्रेजेंट कंडीशन में जो चकाचौंध है। तो मेरा हमेशा से ये मानना रहा है। और Souq Waqif मुझे बड़ा अच्छा एरिया लगा। यहाँ पर काफ़ी अच्छे पुराने होटल्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं अलग अलग डेलिकेसीज़ के, और काफ़ी मतलब हैपनिंग जगह। रात के समय यहाँ कुछ बैंड्स भी प्ले कर रहे थे और आप शॉपिंग कर सकते हैं अपने लिए, तो आपको बड़ा मज़ा आएगा। ऑल तो मुझे सोवेनियर्स की दुकान नहीं दिखी यहाँ पर, क्या पता आपको दिख जाए। और इसी एरिया में थोड़ा आगे जाके आपका सवर्णा भवन भी है, जहाँ हमने सोचा था कि आज जाके खाना खाएंगे। और मुझे ये एरिया बहुत अच्छा लगा। यहाँ बच्चे फुटबॉल खेल रहे थे, सब बड़ा एंजॉय कर रहे थे।
और बहुत अच्छी जगह है, आप लोग को एक अच्छा इंट्रोडक्शन मिल जाएगा कतर के जो लोग होते हैं वो पहले कैसे काम करते थे, और उसके अलावा यहाँ के मार्केट जो है उससे आपको बहुत कुछ मतलब चीज़ें आप शॉपिंग कर सकते हो, तो बहुत ऑप्शंस मिल जाएंगे अगर आपको अपनी मतलब इंडिया में कुछ किसी के लिए लेकर जाना हो तो।
और ये एरिया मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि इस एरिया में जब आप आएंगे तो आपको बहुत अच्छे कैफ़ेज़ मिलेंगे, जिसके अंदर कॉफ़ी तो लाजवाब मिलेगी आपको। अगर आपको कॉफ़ीज़ अच्छी पीने तो आप इस एरिया में आ सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है कैफ़ेज़ में, पर वर्थ है कॉफ़ी पीना। उसके अलावा देखिए अब हम जा रहे थे सवर्णा भवन, और इसको ढूंढने में हमें थोड़ा सा टाइम लग गया था, पर फिर फाइनली हमें मिल गया। इसी एरिया में जाके आप जीपीएस ऑन करके देख सकते हैं। सवर्णा भवन का खाना तो देखिए टेस्टेड होता है, हर जगह एक जैसा ही होता है। हमने थाईलैंड में भी खाया था और मुझे तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। इसकी फ़िल्टर कॉफ़ी भी हमने मंगाई, उसके अलावा हमने इसका दाल मखनी और ये जो तंदूरी रोटी होती है वो भी मंगाई। उसके अलावा हमने चाउमीन भी मंगवाई। तो मुझे खाना अच्छा लगा। आप यहाँ पर आके यहाँ ज़रूर से खा सकते हैं गाइस।
तो गाइज I hope आप लोग को Souk Waqif एरिया काफ़ी अच्छा लगा होगा। अब मैं अपने होटल में आ चुका हूँ, I am just relaxing, क्योंकि बहुत ज़्यादा टायरसम हो गया है ट्रिप, काफ़ी जगह कवर करनी पड़ी। जनरली अगर यूट्यूब के पर्पज़ से मैं नहीं बना रहा होता तो मैं इतनी जगह कवर नहीं करता, बट क्योंकि मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ तो मैं एक एक चीज़ कोशिश कर रहा हूँ कि मैं सीरीज़ में वीडियोस में डाल दूँ। तो गाइज़ अगर आप लोग को वीडियो अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और प्लीज़ बेल आइकन को तो तोड़ ही दीजिए ताकि आपको नए आने वाले सारे वीडियोस जल्दी से जल्दी मिल जाएं। और थोड़ा सा प्लीज़ प्यार दिखाइए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। इंस्टाग्राम पे जाके मुझे फॉलो भी कर लीजिए गाइज़। तो अभी के लिए बाय बाय।